आप सभी को आज हमारी Brain Grow की टीम की तरफ से आप सभी का इस telepathy और mind reading यानी कि मन को पढ़ने की विधि की इस वर्कशॉप की ट्रेनिंग सेशन में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज इस mind reading और telepathy के सेशन का आज ये पहला दिन है और मैं आपको पहले से ही बता देना चाहता हूं कि इस कार्यशाला में, इस वर्कशॉप में हम telepathy के बारे में और mind reading या किसी के मन को पढ़ने के बारे में बहुत सारी बातों को सीखेंगे, समझेंगे और जानेंगे। तो एक एक करके स्टेप बाय स्टेप तरीके से आपको इन सारी चीज़ों को सिखाया जाएगा और समझाया जाएगा। मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा कि आप कृपया थोड़ा पेशेंस रखें और धीरे-धीरे करके जैसे-जैसे धीरे-धीरे आप सभी को इन चीज़ों को सिखाया जा रहा है और बताया जा रहा है, वैसे-वैसे उन चीज़ों को सीखते जाएं। और मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि इस वर्कशॉप के एंड तक आप telepathy के बारे में और mind reading के बारे में बहुत कुछ जान जाएंगे और समझ जाएंगे। तो मैं आपका ज़्यादा समय ना लेते हुए आज के इस वर्कशॉप के पहले दिन के सेशन की शुरुआत करता हूं। तो आज के इस सेशन में हम आपको बताएंगे कि telepathy आखिर होती क्या है, इसके बारे में विस्तृत रूप से सब कुछ आपको बताएंगे। हम हम आपको ये बताएंगे कि आखिर इस telepathy शब्द का मतलब क्या होता है। telepathy सबसे शक्तिशाली मानसिक क्षमताओं में से एक है। इसे हम माइंड टू माइंड कम्युनिकेशन भी कहते हैं, जिसमें भावनाओं का या फिर आप यूं कह सकते हैं कि मन में जो बातें चल रही हैं उन बातों का आदान प्रदान दो व्यक्तियों के बीच में होता है। एक व्यक्ति अपने विचार या भावनाएं भेजता है और दूसरा व्यक्ति उस विचार को या उस संदेश को ग्रहण करता है, रिसीव करता है। तो यहां पर विचारों का, मन में जो बातें चल रही हैं उनका आदान प्रदान होता है। यहां पर शब्दों का प्रयोग बिल्कुल नहीं होता। आमतौर पर जब आप किसी से बात करते हैं या आप अपनी बात को किसी व्यक्ति को समझाते हैं या बताते हैं तो आप शब्दों का इस्तेमाल करते हैं।
पर यहाँ पर telepathy में शब्दों का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं होता। आप अपने मन से दूसरे के मन में अपने विचार या भावनाएँ एक संचार के माध्यम से उस व्यक्ति तक पहुँचा देते हैं या भेज देते हैं। इसी प्रक्रिया को हम telepathy कहते हैं। यहाँ पर शब्दों का उपयोग बिल्कुल नहीं होता, बल्कि यहाँ पर मन से मन का कम्युनिकेशन होता है। तो जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे, मैं आपको telepathy के बारे में बहुत सारी जानकारी देता जाऊँगा। तो किसी भी मैसेज को सही तरीके से भेजने के लिए आपको सबसे पहले पूरी ईमानदारी से telepathy की प्रक्रिया पर विश्वास करना होगा और इसमें ज़रा सा भी संशय नहीं रखना होगा, क्योंकि telepathy का उपयोग कितना सफल है या कितना असफल है, ये सब आपके सबकॉन्शियस माइंड के बिलीफ सिस्टम पर डिपेंड करता है। अगर आप चाहते हैं कि आप इफेक्टिव तरीके से इस telepathy के प्रोसेस को सीखें और ये काम भी करे, तो ये बहुत ज़्यादा आपके बिलीफ सिस्टम पर डिपेंड करेगा। यानी आपको बिल्कुल कोई भी संशय, कोई भी डाउट मन में नहीं रखना होगा, जैसे कि क्या ये काम करती है या ये काम नहीं करती है। बिल्कुल भरोसे के साथ अपने आप को विश्वास दिलाना होगा कि ये telepathy बिल्कुल काम करती है, तो आपको निश्चित सफलता मिलेगी और आप अपने मन से दूसरे के मन में telepathy के माध्यम से वो सारा कम्युनिकेशन कर पाएंगे। आपके मन में इसको लेकर के थोड़ा सा भी संशय या संदेह नहीं होना चाहिए। जब आप इस मेथड को पूरे विश्वास के साथ करते हैं तो आप इस प्रक्रिया को इफेक्टिव तरीके से कर पाएंगे। अन्यथा आप इस प्रक्रिया को सही प्रकार से या सही तरीके से करने में असफल हो जाएंगे। तो इस प्रक्रिया में सबसे पहले आपको विश्वास और कुछ मिनटों का ध्यान करना होगा। तो सबसे पहले आपको विश्वास और आपको फिर ध्यान की स्थिति में जाना है। इस तरीके को अपनाकर आपका telepathy का प्रोसेस वास्तव में आसान हो जाता है।
आप अपने मन के विचारों को या फिर मन की बात को किसी और व्यक्ति तक भेज सकते हैं। तो यहाँ पर आपको विश्वास रखना है और बहुत सारी चीज़ें हैं जो आगे बताई जाएंगी जिनका आपको ध्यान रखना है। मैं उन सारी चीज़ों को आपको जैसे जैसे ये वर्कशॉप आगे बढ़ती जाएगी धीरे धीरे करके उन सारी चीज़ों को आपको बताता जाऊंगा। अच्छा, कुछ लोगों का मानना ये है कि ये प्रक्रिया केवल वही व्यक्ति कर सकते हैं जो कि प्रोफेशनल होते हैं या पेशेवर होते हैं, केवल वही लोग telepathy कर सकते हैं, पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। सच बोलूं तो दोस्तों, तो एक आम आदमी भी अगर सही ढंग से इस प्रक्रिया की प्रैक्टिस करे और सही ढंग से बताए गए तकनीकों का उपयोग करे तो वह भी telepathy आराम से कर सकता है। हाँ, मगर यह भी नहीं कि हर व्यक्ति telepathy कर पाएगा। कई बार होता है कि कई व्यक्ति कई बार telepathy नहीं भी कर पाते हैं, पर अगर आप सही ढंग से और सही तरीके से पूर्ण विश्वास के साथ और बताए गए सभी तरीकों का पालन करके telepathy करते हैं तो विश्वास रखिए आपको इस प्रक्रिया में ज़रूर सफलता मिलेगी। दोस्तों, आमतौर पर हम किसी भी व्यक्ति के मन को दो हिस्सों में बांट सकते हैं। पहला चेतन मन, दूसरा अवचेतन मन। अंग्रेजी में कहें तो कॉन्शियस माइंड और सबकॉन्शियस माइंड। तो चेतन मन जो होता है वह हम अभी किसी भी चीज को कर रहे हैं उसके बारे में बात बताते हैं। जैसे जैसे को आप अभी आप इस ट्रेनिंग को सुन रहे हैं, हो सकता है अभी आप मोबाइल चला रहे हो या खाना खा रहे हो या कुछ और कर रहे हो, तो ये सब एक्टिविटीज़ आपके चेतन मन के द्वारा की जाती हैं। जबकि आप विश्वास नहीं करेंगे, ये बात सच है कि आपके शरीर के अंदर कई प्रकार की गतिविधियां चल रही हैं। जैसे आपके शरीर के अंदर ब्लड सर्कुलेशन हो रहा है, आपकी हार्ट बीट लगातार चल रही है, और भी ऐसी हज़ारों चीज़ें हैं जो आपके शरीर के अंदर हो रही हैं। ये सारी एक्टिविटीज़ आखिर कैसे चल रही हैं, कौन इन एक्टिविटीज़ को कंट्रोल कर रहा है? तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपका जो अवचेतन मन है वह सारी प्रक्रियाओं को सुचारू रूप से चलवा रहा है।
विश्वास कीजिए कि आपके जीवन की प्रतिदिन की गतिविधियों में से, एक्टिविटीज़ में से 90 टू 95% एक्टिविटीज़ ये सबकॉन्शियस माइंड द्वारा ही फंक्शन करती हैं और हम अपने कॉन्शियस माइंड से केवल 5 से 10% ही अपनी डेली एक्टिविटीज़ भी उससे कर पाते हैं। मैं यहाँ पर कॉन्शियस माइंड और सबकॉन्शियस माइंड के ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा, क्योंकि ये वर्कशॉप हम आ, ये जो सबकॉन्शियस माइंड है और कॉन्शियस माइंड है, इसको मैंने दूसरे वीडियोस में ज़्यादा अच्छे से ज़्यादा डिटेल में बताया है, जहाँ पे मैं बताता हूँ सबकॉन्शियस माइंड में अगर मैं कोई भी चेंजेस करने हो तो हम कॉन्शियस माइंड से कर सकते हैं। सबकॉन्शियस माइंड हमारा हैबिचुअल माइंड होता है, ये ऑटोमेटिकली वर्क करता है। इसमें कभी हम जो चेंजेस करना चाहते हैं वो हम उसको कॉन्शियसली चेंज कर सकते हैं। तो ये टॉपिक थोड़ा अलग जाएगा। हम लोग अभी यहाँ पे telepathy की बात कर रहे हैं, इसीलिए हम इस चीज़ को और ज़्यादा डिटेल में ना ले जा करके मेरा बताने का तात्पर्य बस इतना है कि हमारा जो सबकॉन्शियस माइंड है वो बहुत ही ताकतवर होता है, ये बहुत पावरफुल होता है और इसी ताकत का इस्तेमाल करके आप telepathy की प्रक्रिया को और भी आसानी से कर सकते हैं। तो आमतौर पर telepathy दो प्रकार की होती है। पहली होती है दोनों तरफ से telepathy और दूसरी होती है केवल एक तरफ से telepathy. तो पहले हम बात करते हैं दो तरफ से telepathy के बारे में। तो इसे करने के लिए हमें दो लोगों की ज़रूरत होती है। एक व्यक्ति यहाँ पर कोई मैसेज या विचार को भेजता है और दूसरा व्यक्ति उस मैसेज या विचार को ग्रहण करता है, रिसीव करता है। तो इस तकनीक का प्रयोग करके करने से पहले उन दोनों व्यक्तियों में से जो दो तरफ से telepathy कर रहे हैं, तकनीक का प्रयोग करने से पहले उन व्यक्तियों को पहले ये स्पष्ट कर लेना है कि क्या वह संदेश को भेजना चाहते हैं या संदेश को पाना चाहते हैं। मतलब आपस में वो लोग ये डिसाइड कर लें कि कौन इस मैसेज को रिसीव करेगा और कौन उसको सेंड करेगा। तो जब जब भी दो व्यक्ति आपस में एक दूसरे के बीच दो तरफ से telepathy कर रहे हैं तो उनको पहले ही ये डिसाइड कर लेना चाहिए कि इसमें से कौन सा व्यक्ति संदेश भेजेगा और कौन व्यक्ति संदेश को प्राप्त करेगा। ये बहुत ही ज़रूरी है। इसमें दोनों व्यक्ति telepathy की प्रक्रिया में जाते हैं और विचारों का आदान प्रदान करते हैं। तो दो तरफ से को telepathy को हम आमतौर पर उन रिश्तों में कर पाते हैं जो रिश्ते बहुत गहरे होते हैं, जैसे कि माँ बेटी का रिश्ता हो सकता है या फिर पति पत्नी का रिश्ता हो सकता है। मतलब इसमें जो दोनों व्यक्ति हैं उनमें रिश्ता बहुत गहरा होना चाहिए।
अब बात करते हैं दूसरे प्रकार की telepathy के बारे में, जो कि है केवल एक तरफ से telepathy. तो दोस्तों, केवल एक तरफ से telepathy की प्रक्रिया को करने के लिए एक व्यक्ति इस प्रक्रिया को करता है तो केवल एक व्यक्ति की इसमें ज़रूरत होती है। ये प्रक्रिया आम तौर पर तब किया जाता है जब दूसरे व्यक्ति को पता नहीं होता और आम तौर पर दूसरा व्यक्ति उस समय नींद में होता है। मतलब आपको एक तरफ वाली telepathy की प्रक्रिया तब करनी चाहिए जब जिस व्यक्ति के ऊपर आप ये प्रक्रिया कर रहे हैं उस व्यक्ति, वो व्यक्ति उस समय सोया हुआ हो या फिर वो एक नींद में हो। अब यहाँ पर इस बात का ध्यान रखिए कि आप जिस व्यक्ति के ऊपर इस प्रक्रिया को कर रहे हैं उस व्यक्ति से आपका कोई रिलेशन होना चाहिए, आपका कोई रिश्ता होना चाहिए या आपका कोई जुड़ाव, कोई कनेक्ट होना चाहिए। आप किसी भी एकदम से नए अपरिचित व्यक्ति के ऊपर एक तरफ से telepathy को कभी भी नहीं कर सकते हैं। आप चाहेंगे कि आप किसी फिल्म स्टार, किसी सेलिब्रिटी के ऊपर telepathy कर दे तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा, क्योंकि उन व्यक्तियों का जुड़ाव आपके अवचेतन मन से बिल्कुल भी नहीं है या फिर आपसे भी बिल्कुल नहीं है। तो यहाँ पर एक तरफ से telepathy करने के लिए ये ज़रूरी होता है कि आप सामने वाले व्यक्ति को जानते हो और किसी न किसी प्रकार से आपका उससे कोई ना कोई रिश्ता हो या जुड़ाव हो। जैसे कि हो सकता है कि वो व्यक्ति आपका कोई दोस्त हो या फिर आपका आ, कोई ऑफिस का कुलीग हो सकता है वो, या फिर ऐसा कोई भी व्यक्ति हो सकता है जो आपको कहीं ना कहीं जानता हो और उसका कहीं ना कहीं आपसे कोई जुड़ाव हो, तो तभी आप उस व्यक्ति के ऊपर एक तरफ से telepathy को कर पाएंगे। पर आम तौर पर आपको ये प्रक्रिया तब करनी चाहिए जब सामने वाला व्यक्ति अपनी गहरी नींद में हो। अब जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे हम दो तरफ से telepathy या फिर टू वे telepathy और केवल एक तरफ से telepathy या फिर वन वे telepathy के बारे में और भी बहुत कुछ सीखेंगे, बहुत कुछ समझेंगे और बहुत कुछ जानेंगे। आज मैंने सिर्फ आपको एक परिचय दिया है ताकि आपको समझ आ जाए कि आने वाले दिनों में हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं और क्या-क्या सीखने वाले हैं। जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे हम इन चीज़ों के ऊपर और गहराई से बात करेंगे और बहुत सारी चर्चा करेंगे। तो मिलते हैं हम brain grow की इस telepathy ट्रेनिंग के नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.